नमस्कार दोस्तों S B I Asha scholarship program 2022 के दौरान आपको scholarship दी जा रही है पंद्रह हज़ार रुपये तक की, ठीक है दोस्तों। इसमें आपको सिक्स क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास के बच्चों को ही ये मिल रही है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं सिक्स क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास तक की इसमें एलिजिबिलिटी है आपको। लेकिन एक कंडीशन का ध्यान रखना है कि आपकी जो लास्ट क्लास में सेवेंटी फाइव परसेंट मार्क्स आने चाहिए, आपकी फैमिली इनकम तीन लाख से कम होनी चाहिए और आपका जो पैन कार्ड है वो भारत का होना चाहिए, आपका पैन कार्ड भी बना हुआ होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। पैन कार्ड अट्ठारह से पहले माइनर में बनता है तो बन, वही बनवा लेना है आपको। इसमें जो बेनिफिट मिलेगा पंद्रह हज़ार रुपये एक साल का मिलेगा, ठीक है दोस्तों। आप इसमें बिल्कुल वन बाई वन करके डॉक्यूमेंट और आप इसमें कैसे अप्लाई करना है सब चीज़ देख सकते हैं। तो आपके पास पिछले साल की मार्कशीट होनी चाहिए, आपके पास एक आधार कार्ड होना चाहिए जो कि आसानी से मिल जाता है। करंट ईयर एडमिशन प्रूफ जैसे कि आपका आईडी कार्ड, आपका बोनाफाइड ले सकते हैं आप, एडमिशन लेटर ले सकते हैं और आपके पास फ़ीस की स्लिप होनी चाहिए, बैंक अकाउंट होना चाहिए, पेरेंट्स का आपका ना हो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इनकम प्रूफ चाहिए होगा जैसे कि इनकम सर्टिफिकेट हो गया या फिर आपकी सैलरी स्लिप हो गई, आप इनमें से कोई भी चीज़ लगा सकते हैं। फ़ोटो लगानी है आपको एक स्टूडेंट की और आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं अप्लाई नाउ का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। अप्लाई नाउ पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप अपना मोबाइल नंबर से इसमें एंटर कर सकते हैं। तो ये जो है रजिस्ट्रेशन का है, तो सबसे पहले आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करना होगा। नीचे आप देख सकते हैं रजिस्टर, रजिस्टर पर क्लिक कर लेंगे। जैसे ही आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये पेज खुलकर आ जाएगा, रजिस्टर विद बडी, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपसे स्टूडेंट का नाम डालना है, स्टूडेंट का लास्ट नेम, आपको उसका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और एक पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे, ठीक है, जो कि आठ कैरेक्टर का होना चाहिए, जिसमें स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है, एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी यहाँ पर डाल देंगे, वेरीफाई कर देंगे। उसके बाद आपको let's better find matching scholarship पर क्लिक कर देना है। आपकी जो भी स्टडी है, आपका स्टेट, आपको जेंडर और अपना रिलीजन ये डाल के अपडेट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे आपके सामने ये पेज खुलकर आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। S B I Asha scholarship और ये आप देख सकते हैं मेरा नाम भी आ गया है। तो स्टार्ट एप्लीकेशन पर आप क्लिक करेंगे, ये पहले से स्कीम वो है उस वो रखी है, ओके। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो आपसे पूछा जाएगा आप छठी से बारहवीं क्लास के बीच आते हैं, ठीक है। आपके सेवेंटी फाइव परसेंट मार्क्स हैं, हाँ। आपकी तीन लाख से कम फैमिली इनकम है, यस। तो आप देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ गया। कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे आपके सामने कुछ प्रोसेस लेगा ये और ये पेज आपके सामने खुलकर आ जाएगा। आपका नाम और आपका लास्ट नेम यहाँ पर पहले से ही फीड होगा। आपको व्हाट्सअप नंबर डाल देना है अपने पेरेंट्स का, डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे।
आधार कार्ड का नंबर डाल देंगे, एनुअल इनकम डाल देंगे अपने इनकम सर्टिफिकेट में देके, अदर पर्सनल डिटेल और आपको जो है जो फैमिली में मेंबर है वो कितने हैं, ये सब आप यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद आपसे एड्रेस पूछा जाएगा, आप अपना एड्रेस डाल देंगे, डिस्ट्रिक्ट, विलेज, पिन कोड सब चीज़ यहाँ पर डाल देंगे। और आपके दोनों एड्रेस अगर सेम है तो यहाँ पर चेक लगा देंगे, अन्यथा आप दोनों जगह अलग-अलग एड्रेस डाल देंगे। उसके बाद आप सब सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारा पहला विंडो पूरी तरह से कंप्लीटेड हो चुका है। उसके बाद एजुकेशन आ जाएगा, आपको इसमें प्रेजेंट क्लास चूज़ करना है, आप फ़िलहाल कौन सी क्लास में फ़िलहाल हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप आ, मेरा जो ट्वेल्थ है तो मैं इसमें ट्वेल्थ भर लेता हूँ, और सॉरी एलेवेंथ है और मैं एलेवेंथ इसमें भर लेता हूँ, ट्वेल्थ भर लेता हूँ और मुझे अपना लास्ट ईयर का इसमें जो है डिटेल डालना होगा, जैसे कि टेंथ का, ठीक है। तो मैं अपना टेंथ का डिटेल यहाँ पर डाल दूँगा, जैसे कि क्लास तो इसमें पहले फीड होगा, बोर्ड इसमें डालना है, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, कॉलेज का या स्कूल का नाम, और यहाँ पर आपको पासिंग ईयर और कितने नंबर आपके आए थे, कितने में से आए थे, ये करने के बाद आप सेव कर देंगे। उसके बाद प्रेजेंट में जैसे कि मेरा इलेवेंथ चल रहा है तो इसमें आप देख सकते हैं इलेवेंथ पहले से फीड आएगा, इसमें आप कोई चेंज नहीं कर सकते। उसके बाद आपको स्टेट चूज़ करना है, डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना है, कॉलेज का नाम, एडमिशन फ़ीस और आपको ईयर डालना है। उसके बाद आप सेव पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप सेव पर क्लिक कर देंगे आपका टेंथ का डिटेल तो पूरा हो चुका है, तो ये डिटेल मुझे फिर से फिल करना होगा, सेव करना होगा। तो मैं फटाफट डिटेल फिल कर लेता हूँ। तो मैंने जैसे ही ये डिटेल फिल कर लेता हूँ तो मैं आप देख सकते हैं एजुकेशन डिटेल मेरा कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद फैमिली मेम्बर, फैमिली मेम्बर का डिटेल डालना है, जैसे कि आपके फादर और मदर, जो जो आपके फैमिली कैंडिडेट हैं वो करके आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। तो ये दोनों चीज़ हो चुकी है। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आएगा, डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे। सॉरी फैमिली मेम्बर का डिटेल ले गया था तो मैंने वो फिल कर लिया है सभी कैंडिडेट का। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट पर आ जाएंगे, डॉक्यूमेंट पर जैसे ही आ जाएंगे उसके बाद एक फ़ोटो आप देख सकते हैं और अपना आधार कार्ड यहाँ पर अपलोड कर देंगे, इनकम सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड कर देंगे और करंट एडमिशन प्रूफ जैसे कि आईडी कार्ड या बोनाफाइड कॉलेज से लेके स्कूल से लेके आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे। एक फ़ीस की स्लिप अपलोड यहाँ पर कर लेंगे और बैंक प्रूफ या कैंसिल चेक आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हैं मेरा <clears throat> डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद बैंक डिटेल जिसमें आपको अपनी scholarship चाहिए, आप अपने पेरेंट्स का यहाँ पर बैंक डिटेल डाल देंगे, जैसे कि अकाउंट होल्डर नेम और bank account, IFSC code, bank name और उसका ब्रांच, ठीक है। उसके बाद सेव पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सेव पर क्लिक करेंगे तो बैंक डिटेल आपकी कंफर्म पूरी तरह से हो चुकी है, ठीक है दोस्तों। मोर अबाउट your self, तो आप ये कुछ आपको क्वेश्चन मिलेंगे जो कि आप देख सकते हैं थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे, तो आप इनको पढ़ के जैसे कि your self and your family, तो आपको यहाँ पर अपना जो है आंसर टाइप कर देना है। उसके बाद now about your this scholarship कहाँ से पता लगा, ये सब आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। आप इन सभी चीज़ को एक एक करके पढ़ सकते हैं कि आपको ये scholarship क्यों चाहिए और इनके कुछ आंसर इस तरह के हैं, ठीक है। ये सब पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, इन सब पर चेक मार्क लगाना है, प्रीव्यू पर क्लिक कर देना है, ठीक है दोस्तों। तो सॉरी <laughs> मुझे पहले क्वेश्चन करने होंगे, तो मैं ये सब क्वेश्चन करके और आपको दिखाता हूँ। क्वेश्चन करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे, उसके बाद ये चेक मार्क लगा देंगे। जैसे ही चेक मार्क लगा देंगे, आप जैसे ही प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके फॉर्म का पूरा का पूरा प्रीव्यू आपके सामने आ जाएगा। आपकी पूरी डिटेल आपको बहुत अच्छे से चेक कर लेनी है और उसके बाद आपको सब ठीक है तो आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद your application submitted successfully का मैसेज आ जाएगा, आप येस कर देंगे और आप या फिर इसे स्केप कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो आपका जो है scholarship का फॉर्म पूरी तरह से सबमिट हो चुका है। यहाँ पर आपका प्रोफाइल भी आपको शो हो जाएगा। इसके बाद आप इसमें कुछ डिटेल यहाँ पे देख सकते हैं। मैच scholarship, तो अगर आपकी जो प्रोफाइल है उसके अनुसार जो जो scholarship मैच करती हैं वो आपको शो हो जाएंगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये काफ़ी सारी इसमें scholarship है, H D F C, S B I और अदर भी आपको ये scholarship दे रहे हैं, तो आप इनमें भी अप्लाई कर सकते हैं। अपनी अप्लाई scholarship का जो आपने अप्लाई किया है उसका स्टेटस आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और आपको पता लग जाएगा आपकी scholarship सबमिट है और कहाँ तक पहुँच गई है, ठीक है दोस्तों। ये अभी अभी सबमिट हुई है तो इसका प्रोसेस अभी यहीं पे शो हो रहा है, ठीक है दोस्तों। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.